कोशिश हमारी यही तोड़ेंगे मौन को और जारी रखेंगे समवाद संस्कारधानी जबलपुर से शुरू हो चुका है साहित का नया चैनल डाइनमिक समवाद टीवी आप भी आईए जुड़िये हमारे साथ अपनी रचनाएं हम तक पहुँचाईए ताकि आप भी विश्व के साहित पटल पर उभर सके आखरी में किवल इतना की कोशिश हमारी यही तोड़ेंगे मौन को और जारी रखेंगे समवाद नमस्कार मित्रों मैं डॉक्टर कीर्थी अवस्थी लखनव से मुख्यरोप से मैं कहानिया लिखती हूँ इसलिए कविता में हाथ थोड़ा तंग है फिर भी कुछ पंक्तियों से प्रयास किया है कि स्थरी को बड़ी आसानी से पुरुष्वर चरित्रहीन बना देता है पंक्तियों में आपका ध्यान चाहूंगी कि आप ही तै करें कि वस्तविक्ता क्या है तुम अभी नादान हो तुम अभी नादान हो मर्दों की पकड़ में आसान हो तुम्हें पता नहीं है इनकी जात का इनके लिए तुम खिलोना बेजुबान हो ये चरित्र ये चरित्र तुम अपना बताते हो कि मेरा? वो पहले तुम्हें बहकाएगा. वो पहले तुम्हें बहकाएगा मीठी-मीठी बातों से फसलाएगा. जब तुमको कर लेगा बश में, फिर कोने में ले जाकर कुछ अपना काम बनाएगा ये चरित्र. ये चरित्र तुम अपना बताते हो कि मेरा हाई उसके नैन कटारी है उसके नैन कटारी है देख सीने पर चलती आरी है हाई उसके नैन कटारी है देख सीने पर चलती आरी है एक बार जरावो मिल जाए कदमों में दुनिया सारी है ये चरित्र ये चरित्र तुम अपना बताते हो कि मेरा छिप कर मोबाइल तुम देखो छिप कर मोबाइल तुम देखो लाल टपकाती हुई आँखे से को कैसी भद्धी तस्वीरे खिचवाती है सब ये सुसंस्कृत होने का सुर रेको ये चरित्र तुम अपना बताते हो कि मेरा मेरे दोस्त ने एक चडिया फसाई है वो कई बार उसके कमरे में आई है मज़ा तुमने भी तो लिया है इस लजीज किस्से का और दोश देते हो भगवान को कि उसने कैसी कैसी औरते बनाई है ये चरित्र यह चरती तुम अपना मताते हो के मेरा और पत्नी के लिए क्या कहते हैं तुम मेरे घर की इज़त हो तुम मेरे घर की लक्षमी हो जिससे घर में उज्यारा हो तुम वो उज़ोर्शमी हो मैं दुनिया पर राज करो तुम मेरी विजया दश्मी हो ये चरित्र तुम अपना बताते हो के मेरा उमेद है आपको ये कविता पसंद आई हो बहुत बहुत है मेरा मैं अराध्य अर्थिवारी प्रियम अपने द्राइं सपा तीवी में आपका सौगत कत्रिंस में कहानी कवीता और आजनीती के रख हमें चनल को सब्सक्राइब कीजिए कोशी समय ये तोरिंगे मुन को जाए रखेंगे संबात